Dhaakad Khabar, बेखौफ जुबां, बेबाक।
भारत माता की, भारत माता की। આજે તો વટ પાડી દીધો તમે લોકોએ. ચારે તરફ કેસરિયા મહાકુંભ દેખાય છે, કેસરિયા મહાકુંભ. केंद्र सरकार में मंत्री परिषद के मेरे साथी, राज्य सरकार के सभी मंत्री महोदय, भारतीय जनता पार्टी के सभी पदाधिकारी, लोग आपकी गुजरात भारतीय जनता पार्टी के छोटे से छोटे सिपाही ने भूतकाल में कैसे कैसे संकट झेले हैं, कैसे कैसे जुल्म सहे हैं। जब कभी भारतीय जनसंघ के जमाने में हमारे कार्यकर्ता सत्याग्रह करते थे, राजनीतिक आंदोलन, समाज के प्रश्नों को लेकर के आंदोलन, ये जेलों में बंद कर देते थे और कभी 21 दिन की सजा, कभी एक महीने की सजा, और हमारे कार्यकर्ताओं के परिवारजन बच्चों के साथ जेल में जिंदगी गुजारने के लिए मजबूर हुआ करते थे। ऐसे जुल्म सह करके, ऐसे अत्याचार सह करके, डरे बिना झुकने का तो नामो निशान नहीं था। सीना तान के खड़े रहे और आज भारतीय जनता पार्टी का विजय ध्वज हिंदुस्तान में चहुं और फहराने में देश भर के कार्यकर्ताओं का ये संकल्प, ये पुरुषार्थ और गुजरात के कार्यकर्ताओं ने की हुई सफल यात्रा, ये इसके मूल में है। और इसलिए ऐसे देव दुर्लभ लक्षावधि मेरे साथियों को उनके आशीर्वाद पाना, इससे बड़ा जीवन का सौभाग्य क्या होता है दोस्तों, जो आज मुझे आपने दिया है।
त्योहार के दिन है, नवरात्रि के बाद 15-20 दिन तक गुजरात में व्यापार रोजगार के सिवाय कोई भी काम करना बड़ा मुश्किल जाता है। जब मुझसे आज 16 तारीख मांगी गई तो मैंने कहा था, भाई दिवाली तो गुजरात का सबसे बड़ा महोत्सव होता है, क्या लोग दिवाली छोड़ के आएंगे? और मैं हैरान था, गुजरात प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के सभी नेता एक स्वर से बोले, नरेंद्र भाई अरे તમે તારીખ આપો ને બસ। और उनकी बात मैं आज देख रहा हूं, शायद भारतीय जनता पार्टी के इतिहास में कार्यकर्ताओं का इतना विशाल केसरिया महाकुंभ मैंने कभी नहीं देखा। बहुत दल इस देश ने देखे हैं, बहुत सरकारें देखी हैं, धन बल पर चलने वाली पार्टियां, बाहुबल पे चलने वाली पार्टियां, वंशवाद पर पलने वाली पार्टियां, इसके सामने शत प्रतिशत लोकतांत्रिक व्यवस्था से नीचे की इकाई से ऊपर तक पार्टी को चलाने का काम भारतीय जनता पार्टी ने करके दिखाया है। मैं पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और इसी धरती के संतान अमित भाई का आज बधाई देना चाहता हूं। इस पार्टी ने, इस परिवार ने उनके साथ क्या व्यवहार किया वो इतिहास गवाह है दोस्तों, मैं उसको दोबारा दोहराना नहीं चाहता। अरे मणिबेन पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल की बेटी, उसके साथ क्या व्यवहार किया, इतिहास गवाह है। हमारे मोरारजी भाई देसाई देश के गुजरात से एक प्रधानमंत्री बने तो इसी टोली ने दुनिया भर में यही फैला दिया कि वो क्या पीते हैं और क्या नहीं पीते हैं। उनके काम की, उनके परिश्रम की, उनकी दीर्घदृष्टि की, महात्मा गांधी के विचारों के प्रति उनके समर्पण की एक बात कभी उभर करके आने नहीं दी गई।
मोरारजी भाई को हर प्रकार से नेस्त नाबूद करने के लिए ये परिवार पूरी ताकत से जुड़ गया था। गुजरात उनको पसंद नहीं है। हमारे बाबू भाई जसभाई पटेल जनता मोर्चा की सरकार का नेतृत्व किया था और जीत 1975 में गुजरात में जनता मोर्चा की सरकार बाबू भाई जसभाई के नेतृत्व में बनी थी, उसी दिन भ्रष्टाचारी congress का मृत्युदंड बच चुका था। उस बाबू भाई जसभाई की सरकार को भी टिकने नहीं दिया, आपातकाल में सरकार को तोड़ दिया। गुजरात के प्रति उनका द्वेष सिर्फ उनके विरोधियों के लिए नहीं, अपनों के लिए भी। अगर बलि चढ़ाना है तो पहले गुजरात वाले को चढ़ाते थे। माधव सिंह भाई सोलंकी गुजरात में सबसे ज्यादा congress को सीट दिलाने का काम माधव सिंह भाई ने किया था। केंद्र सरकार में विदेश मंत्रालय था, लेकिन एक चिट्ठी लेकर के गए, चिट्ठी लेकर के, और बोफोर्स के मामले में इस परिवार को बचाने के लिए वो मैदान में आए और जब नौबत आई तो माधव सिंह भाई का इस्तीफा ले लिया गया, उनको घर भेज दिया गया और उस परिवार को बचा लिया गया। गुजरात के किसी भी व्यक्ति को, किसी भी दल का क्यों ना हो, ये परिवार, ये पार्टी मौका नहीं छोड़ती उनको खत्म करने के लिए। मैं तो एक मुख्यमंत्री था, अरे आपके पास पूरी हिंदुस्तान की सल्तनत थी उस समय। कैसे कैसे षड्यंत्र किए थे आपने मुझे जेल में डालने के लिए। आपने तय किया था जब तक अमित शाह को जेल में नहीं डालेंगे मोदी तक पहुंच नहीं पाएंगे। और आज देख लिया सच कैसे उभर करके आ गया। हम कहां हैं, आप कहां हैं। हूं vikas छो, हूं vikas छो, हूं vikas छो। भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की। वंदे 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 वंदे।
આદરણીય નરેન્દ્રભાઈ અને આદરણીય અમિતભાઈ, એમનો અને મંચસ્થ સૌ મહેમાનોનો આભાર માનીએ છીએ.